नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने परिवार student elite में। यार दोस्तों, आज हम लोग नया चैप्टर का आगाज करेंगे, जिस चैप्टर का नाम है percentage यानी प्रतिशतता। आज इस चैप्टर का शुरुआत करेंगे हम लोग, इसको समझेंगे बारीकी से कि एक्चुअली प्रतिशतता होता क्या है, कहते किसको है, इसमें हम क्या क्या चीज पढ़ेंगे, किस किस प्रकार के प्रश्नों को पढ़ेंगे, हम लोग बारी बारी से देखेंगे इस चैप्टर को। पहले हम लोग शुरुआत करते हैं percentage के बारे में। हाँ, इसके पहले हम आपको सूचना दे देना चाहते हैं कि percentage से पहले हमने आपको टोटल सात चैप्टर कंप्लीट करवाया है। उस चैप्टर का नाम है number system, algebra, decimal fraction, LCM HCF, square and roots, average और सर्ड्स एंड इंडिसेस। सात चैप्टर हमने पीछे आपको कंप्लीट करवा दिया है। आज हम लोग आठवां चैप्टर शुरुआत कर रहे हैं जिसका नाम है percentage. हम क्या बोले थे पिछले क्लास में भी हमने आपको बताया था, आगे जो भी चैप्टर चला हम पढ़ाएंगे सब एग्जाम के व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर होगा, आसान भी होगा और उतना ही ज्यादा इन सब चैप्टरों से जो है एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो यह सब चैप्टर को बिल्कुल बारीकी ढंग से पढ़ना है, है ना, बिल्कुल सही ढंग से। देखिए percentage और रेशियो आज के दौर में अगर कोई विद्यार्थी इसको नहीं जानता है, समझिए विद्यार्थी कंपटीशन के लायक है ही नहीं। अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हो तो इस दोनों चैप्टर को आपको घोर के पी जाना होगा, क्योंकि percentage और रेशियो की मदद से ही हम सभी प्रकार के प्रश्नों को सुविधापूर्वक हल कर पाते हैं। तो आज हम लोग जो शुरू कर रहे हैं उस चैप्टर का नाम है percentage यानी प्रतिशतता। चलिए बात करते हैं पहले प्रतिशत का कि प्रतिशत एक्चुअली है क्या, प्रतिशत किन किन शब्दों से मिलकर बना है, यहीं से पता लग जाएगा कि प्रतिशत है क्या। देखिए प्रतिशत शब्द दो शब्दों प्रति प्लस शत, समझ रहे हैं ना बात को, प्रतिशत दो शब्दों प्रति प्लस शत से मिलकर बना है, यानी प्रति प्लस शत बराबर में प्रतिशत से मिलकर बना है। जहां प्रति का अर्थ होता है प्रत्येक, जहां प्रति का अर्थ क्या होता है चेला, प्रत्येक, तथा शत का अर्थ होता है सैकड़ा या सौ या सौ, ऐसे बोलिए, समझ रहे हैं बात को। तो प्रतिशत दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है प्रति और दूसरा क्या है शत। तो प्रति का मतलब प्रत्येक और शत का मतलब हुआ सैकड़ा, सौ अंक में लिखिए सौ, यह दोनों मिलकर के बनता है प्रतिशत। अर्थात प्रतिशत का अर्थ होता है प्रति सैकड़ा या प्रत्येक सौ में, यानी प्रत्येक सौ में जो होता है वही प्रतिशत होता है। समझ बात को? अगर इसको दूसरा रूप में डिफाइन करना चाहें आप तो ऐसे कह सकते हैं कि प्रतिशत वह भिन्न है। हाँ चला, अगर दूसरा ये देखिए, ये तो ऐसा चीज का बता दिए कि इसके कंस्ट्रक्शन से ही आपको प्रतिशत का मतलब समझ में आ गया कि प्रतिशत दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है प्रति और दूसरा है सत। प्रति का मतलब होता है प्रत्येक, जबकि सत का मतलब हुआ सैकड़ा, सौ यानी सौ। जहां अर्थात प्रतिशत का अर्थ होता है प्रति सैकड़ा या प्रत्येक सौ में, प्रति सैकड़ा में या प्रत्येक सौ में। समझ गए बात को? अब इसको दूसरा रूप में हम कैसे डिफाइन करेंगे? तो प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर परमानेंट सौ होता है। समझ रहे हैं बात को? प्रतिशत वह भिन्न है, percentage एक प्रकार का भिन्न है, फ्रैक्शन है, तो प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर हमेशा सौ होता है, अंश में जो संख्या होता है उसी के दर प्रतिशत के नाम से इसको जाना जाता है। ऐसे भी आप इसको डिफाइन कर सकते हैं। क्या बोले कि प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर हमेशा सौ होता है, अंश में जो संख्या होता है उसी के दर प्रतिशत के नाम से उसको पुकारा या जाना जाता है। प्रतिशत का सिंबल आप जानते हैं बचपन से, प्रतिशत का सिंबल यह हुआ करता है, चला नहीं, यही प्रतिशत का सिंबल है। चलिए अब हम प्रतिशत को समझते हैं एग्जाम्पल के द्वारा। जैसे एक प्रतिशत, इसका मतलब क्या हुआ? सौ में एक। क्या हुआ? सौ में एक, यानी एक बटा सौ। समझ रहे हैं बात को? सीधा बात को समझिए आप यह कि प्रतिशत का मतलब गांव घर में बचपन से आप सीखते आ रहे हैं, प्रतिशत का मतलब बटा में सौ, प्रतिशत का मतलब बटा में सौ। अच्छा, और जबकि यहां आपने क्या सीखा? प्रति सैकड़ा में या फिर प्रत्येक सौ में, है ना, प्रति सैकड़ा या प्रत्येक सौ में। अब देखिए ध्यान दीजिए आराम से, एक प्रतिशत का मतलब एक बटा सौ, पांच प्रतिशत का मतलब क्या हुआ मेरे भाई? पांच बटा सौ। क्या हुआ? पांच बटा सौ। बीस प्रतिशत का मतलब बीस बटा सौ। हाँ, पचास प्रतिशत का मतलब पचास बटा सौ, यानी आप देखिए सौ में पचास, पचहत्तर प्रतिशत का मतलब पचहत्तर बटा सौ, एक्स प्रतिशत का मतलब क्या हुआ? एक्स बटा सौ। यह हमने प्रतिशत के बारे में आपको समझाया। अब जैसे हमने दूसरा रूप में डिफाइन किया था, बात याद है हमने क्या बोला था कि प्रतिशत वह भिन्न है चेला जिसका हर हमेशा सौ होता है, अंश में जो संख्या होता है उसी के दर प्रतिशत के नाम से इसको पुकारा जाता है। जैसे सौ आपका एक्स बटा सौ, हर में सौ है, ऊपर एक्स है, तो इसको क्या पुकारेंगे?
एक्स प्रतिशत, पचहत्तर बटा सौ, पचहत्तर प्रतिशत, पचास बटा सौ, पचास प्रतिशत, बीस बटा सौ, बीस प्रतिशत, हाँ पांच बटा सौ, पांच प्रतिशत, एक बटा सौ, एक प्रतिशत। हर में हमेशा सौ होगा, अंश में जो संख्या होगा उसी के दर प्रतिशत के नाम से इसको पुकारा जाएगा। प्रतिशत का सिंबल यह है, इसको बताने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि आप ये सब चीज बचपन से सीखते आ रहे हैं, समझ गए ना। तो प्रतिशत दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है प्रति और दूसरा है सत। जहां प्रति का अर्थ होता है प्रत्येक, जबकि सत का अर्थ होता है सैकड़ा सौ। अर्थात प्रतिशत का अर्थ हो गया प्रति सैकड़ा में या फिर प्रत्येक सौ में। समझ गए ना बात को? तो अब उम्मीद करते हैं कि प्रतिशत के बारे में आप समझ गए होंगे। प्रतिशत शब्द जो लिखा है इसका मतलब क्या होता है, प्रतिशत का हकीकत में अर्थ क्या निकल के आता है, यह सब आपको अभी हम क्लियर करवाए। प्रतिशत होता क्या है, हम प्रतिशत को कैसे डिफाइन करते हैं, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, यह सब बात हमने आपको सिखा दिया। अब थोड़ा सा चर्चा करते हैं वास्तविक लाइफ पे। देखिए सुनिए, एक बात ध्यान देना चेला, पृथ्वी पर का कोई भी चीज होता है ना, वो अपने आप का सौ परसेंट ही हुआ करता है। चाहे हम हो, चाहे आप हो, चाहे कोई संख्या हो, चाहे कोई वस्तु, अपने आप में सौ प्रतिशत ही हुआ करता है। अच्छा देखिए, हम अपने आप में सौ परसेंट हैं, तुम अपने आप में सौ परसेंट होगे। हाँ, जब किसी से हम कंपेयर करते हैं तब उसका प्रतिशत मान या तो बढ़ेगा या तो क्या होगा, घटेगा। जैसे हम बोले कि अगला लड़का से, यानी राम श्याम से दस प्रतिशत ज्यादा तेज है, तब कंपेयर किए तब न, राम अपने आप में परिपूर्ण, श्याम अपने आप में परिपूर्ण, दोनों अपने आप में सौ परसेंट। लेकिन जब कंपेयर करते हैं तो या तो प्रतिशत मान बढ़ता है या तो प्रतिशत मान क्या होता है, घटता है। जैसे चालीस एक संख्या है, एक संख्या तीस है, चालीस अपने आप का सौ परसेंट, तीस अपने आप का सौ परसेंट। हम बोले चालीस जो है तीस से इतना प्रतिशत ज्यादा है, तो कंपेयर कीजिएगा तब ना प्रतिशत मान बढ़ेगा घटेगा। तो पृथ्वी पर का कोई भी चीज हो अपने आप का सौ परसेंट होता ही है, जब हम कंपेयर करते हैं तब उसका प्रतिशत मान या तो बढ़ता है या तो प्रतिशत मान उसका घटा करता है। चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको प्रतिशत के बारे में समझ में आया होगा। चलिए शुरुआत करते हैं percentage का टॉपिक नंबर फर्स्ट। अब हेडिंग करो टॉपिक नंबर फर्स्ट। चलिए प्रतिशत का अर्थ आप सीधा समझ गए, बटा में सौ। प्रतिशत दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रति और सत। प्रति का अर्थ होता है प्रत्येक और सत का मतलब हुआ सैकड़ा सौ, है ना, यानी प्रति सैकड़ा में, प्रति प्रत्येक सौ में, यही तो प्रतिशत है। चलिए टॉपिक नंबर फर्स्ट बिल्कुल बेसिक प्रश्न है, प्रतिशत को सोल्व करने के लिए दिया गया है। चलिए सोल्व करने के लिए एकदम बिल्कुल बारीकी ढंग से हम कोई भी चीज का शुरुआत करते हैं टॉपिक बाय टॉपिक, बिल्कुल बेसिक से, यानी जीरो से हीरो, जीरो से हीरो। आ जाइए प्रश्न संख्या पहला। हाँ देखो चेला, क्या है आपका प्रश्न है आपका, हाँ क्या है कि 550, 550 है ना, अब का हो गया कितना आपका छियासठ प्रतिशत।
छियासठ प्रतिशत, यानी बटा में कितना हो जाएगा आपका सौ। चलिए प्लस में, है ना, यह हो गया आठ सौ पच्चीस, आठ सौ पच्चीस का बीस प्रतिशत, आठ सौ क्या हो गया पच्चीस का बीस प्रतिशत। ऐसा मत समझना कि हम शुरुआत में आसान सा प्रश्न बताते हैं तो चलिए सब क्या पढ़े तो फालतू वाला बात सर बताते नहीं चला। आप शुरू से मेरे बात को ध्यान में रखिए, शुरू से अंत तक चलिए। हम एक सीढ़ी दर सीढ़ी आपको चढ़ने के लिए सिखलाते हैं, पहले नीचे वाला सीढ़ी पर, फिर उसके बाद भाई ऐसा नहीं कि एक बार नीचे एक बार ऊपर छलांग लगा दिए, नहीं, उसमें गड़बड़ होने की संभावना है। हाँ, या तो चढ़िए जाइएगा नहीं तो कूद के मरिए जाइएगा गिर के, है ना। तो इसलिए बिल्कुल सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ने का प्रयास कीजिए, टॉपिक बाय टॉपिक आपको बताने का प्रयास करते हैं ताकि आपको कतई परेशानी नहीं हो। जब इतना चैप्टर में परेशानी नहीं हुआ तो percentage में किस बात का परेशानी, यह भी चुटकी में सोल्व करने के लिए आपको सिखा देंगे और आप सोल्व करोगे, यह मेरा गारंटी है। चलिए अब इसको सोल्व कर लीजिए। देखो चला, यह बीस से कट गया कितना बार में, पांच बार में, पांच से काट लीजिए, पांच से कट गया आपका एक बार में, छह बार में नहीं, फिर पांच बार में। अब इसको कैलकुलेट कर लीजिए, देखिए यहाँ पचास से काट लीजिए ग्यारह बार में, पचास से कट गया दो बार में। अच्छा दो से कितना बार में कट जाएगा आपका, तैतीस बार में। अब सोल्व कर लीजिए। अच्छा तैतीस गुना ग्यारह तो तीन सौ तैतीस दह है तीन सौ दस और प्लस में तीस, तैतीस नहीं तीन सौ तीस और तैतीस, तीन सौ कितना हो गया आपका तिरसठ, प्लस में कितना आपका एक सौ पैंसठ। चलिए जोड़ लीजिए। अच्छा कितना हो गया आपका, पांच तीन कितना आठ, छह छह कितना बारह, और ये हो गया चार एक कितना पांच, यानी पांच सौ अट्ठाईस आपका राइट आंसर है। क्या हो जाएगा पांच सौ अट्ठाईस। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा मेरे भाई, ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पांच सौ अट्ठाईस जो है वो आपका राइट आंसर होगा। प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर हमेशा सौ होता है, अंश में कोई भी संख्या हो सकता है, अंश में जो संख्या होता है उसी के दर प्रतिशत के नाम से इसको पुकारा जाता है। चलिए कैलकुलेशन से भागना नहीं, हम बार बार बोलते हैं कैलकुलेशन से बिल्कुल खेलने के लिए सीखिए आप, तब कैलकुलेशन आसान होगा, है ना। चलिए आगे आ जाइए, अगला प्रश्न पे चलते हैं। देखो कहता 330 का छियानवे, हाँ देखो चला क्या हो गया आपका, यह हो गया आपका 330 का, है ना, यह हो गया छियानवे प्रतिशत यानी बटा में सौ प्लस में यह हो गया 960 का तैतीस प्रतिशत यानी बटा में कितना हो गया आपका सौ। हाँ ध्यान दीजिएगा, एक शून्य काट लीजिए, ये भी काट के। अच्छा एक बात आपको क्या लग रहा है कि यह दोनों जो है, चाहे यह टर्म का बात हो चाहे दोनों तो एक ही चीज है, तैतीस गुना छियानवे बटा दस, यह भी तैतीस गुना छियानवे बटा दस। तो ऐसा करते हैं इसको लिख देते हैं डायरेक्ट दो गुना, है ना, तैतीस गुना कितना हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा आपका छियानवे बटा कितना हो जाएगा आपका दस, नहीं अच्छा दो से काट लीजिए कितना बार में, पांच बार में, यही ना। अच्छा ऐसा कोई ऑप्शन है दशमलव में मान आएगा तो उत्तर तो हम समझ गए कि इनमें से क्या हो जाएगा आपका, कोई नहीं, ऐसा कोई भी ऑप्शन मेरे पास नहीं है। देखिए हम आपको बार बार बोलते हैं कि उत्तर हमेशा आपके प्रश्न में स्पष्ट होता है, आपका नजरिया स्पष्ट होना चाहिए, आपके सोचने का तरीका स्पष्ट होना चाहिए, आप आसानी से उत्तर करोगे कोई भी प्रश्न का। बिल्कुल आप दशमलव के एक स्थान, इकाई स्थान, दहाई स्थान, सैकड़ा स्थान, इस सबको देख करके उत्तर देने का टेक्निक सीखिए। बनाने के लिए तो सब कोई जानता है भाई, जो थोड़ा सा दिमाग को हट के लगाता है रिजल्ट उस व्यक्ति का होता है। रगड़ने के लिए, कलम चलाने के लिए सब कोई जानता है ना, दिमाग को थोड़ा हट के लगाइए, है ना। चलिए अब देखिए तैतीस गुना छियानवे कर लीजिए तो छह त्रि कितना हो गया आपका अठारह, है ना। अब देखो यह छह त्रि के अठारह और कितना हो गया सत्ताईस, सत्ताईस अठारह हो गया पैंतालीस, पैंतालीस से कितना हो जाएगा आपका छियालीस, बच जाएगा चार, और ये हो गया सत्ताईस सौ चार इकतीस, इकतीस सौ अड़सठ बटा इकतीस सौ अड़सठ बटा पांच। इनमें से कोई नहीं, आप डेसिमल में इसको लिख सकते हैं, इनमें से कोई नहीं आपका उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन कौन सा करोगे चेला, आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मेरे भाई। क्या हो जाएगा आपका उत्तर? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आपको गुना करने के लिए भी सिखा देंगे, दो अंक वाला, तीन अंक वाला सब सिखा देंगे सिंप्लीफिकेशन में। हाँ, हमने आपको बोला था कि जितना स्क्वायर निकालने का तरकीब आपको बताया गया है, स्क्वायर रूट निकालने का तरकीब बताया गया है, क्यूब रूट निकालने का तरकीब बताया गया है। ऐसा मत समझिए कि यूट्यूब पर फ्री है तो फ्री वाला मैं कुछ नहीं सर बताऊं, नहीं, आप उसको मेंटेन कीजिए, हम कितना चीज बैच में बताएंगे, है ना। तो वह सब चीज आप यूट्यूब के माध्यम से, जो चैनल है आपका studentelite, आप उसके माध्यम से उस सब चीज को कवर कीजिए, जहां हम बोलते हैं कवर करने के लिए वहीं आप कवर करो कॉपी पे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ देखिए कहता 225 का ध्यान दीजिएगा, क्या है मेरे भाई 225 है ना, 225 का हो गया आपका एक्स प्रतिशत, है ना, 225 का एक्स प्रतिशत माइनस में हो गया आपका 115 का 10 प्रतिशत, नहीं 115 का दस, दस प्रतिशत बराबर में कितना हो गया आपका, यह हो गया आपका अड़तीस सौ। कैलकुलेट कर लीजिए आराम से, देखो यहां से एक शून्य काटो, यह हो जाएगा ग्यारह दशमलव पांच, उधर जोड़ लीजिए पच्चीस से नौ बार में और पच्चीस से कितना बार में, चार बार में, नहीं चला, पच्चीस नमा दो पच्चीस, अब पच्चीस सौ का कितना हो गया आपका सौ। तो इधर लेफ्ट साइड का मान आपका कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा नाइन एक्स बट्टा कितना आपका फोर। अब देखो ना एक सौ पंद्रह में दस से डिवाइड करोगे क्या होगा चला, ग्यारह दशमलव पांच माइनस में उधर जाके प्लस में हो जाएगा, यानी अड़तीस सौ ग्यारह दशमलव कितना हो जाएगा आपका पांच। चलिए नौ से काट लेते हैं, अच्छा नौ चौक कितना हुआ छत्तीस, दो है ना, एक, नौ दुना कितना हुआ अठारह, नहीं फिर हो गया आपका तीन और नौ पच्चीस पैंतालीस, चार सौ तेईस दशमलव पांच। अतः एक्स बराबर, अब देखो ना 423 में चार से गुना कर लीजिए, अच्छा तो चार सौ गुना चार तो सोलह सौ और तेईस सौ का बिरानवे, सोलह सौ बिरानवे, और दशमलव पांच में गुना करेंगे चार से तो दो, सोलह सौ बिरानवे प्लस में दो, यानी आपका रिजल्ट हो जाएगा सोलह सौ चौरानवे। क्या हो जाएगा चेला? सोलह सौ चौरानवे। ऐसा कहीं ऑप्शन नहीं दिख रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका राइट आंसर है। देख रहे हैं ना कैसे गुना करते हैं, कैसे गुना से हम खेलते हैं, आप भी खेलो, है ना। देखो चार सौ गुना चार सोलह सौ, तेईस गुना चार बिरानवे, सोलह सौ बिरानवे, दशमलव पांच गुना चार दो, सोलह सौ बिरानवे प्लस में दो, सोलह सौ चौरानवे, सोलह सौ चौरानवे आपका राइट आंसर है। क्या हो जाएगा चेला? सोलह सौ चौरानवे जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पे आइए। <coughs> देखिए अगला प्रश्न देखो मेरे भाई, कहता दो सौ अस्सी का एक्स प्रतिशत यानी बट्टा में कितना हो गया आपका सौ, प्लस में यह हो गया आपका पांच सौ पचास का अठारह प्रतिशत है, बराबर में एक सौ तैतालीस दशमलव कितना हो गया आपका आठ। नहीं, अब कैलकुलेट कर लो इसको, एक शून्य कट गया, एक सीधा सीधी अगर देखा जाए नहीं, और थोड़ा सा दिमाग लगा के आराम से बैठ, पचास से ग्यारह बार में, पचास से दो बार में, दो से कितना बार में, नौ बार में, लफड़ा को आराम से सोल्व कीजिए। चलिए चला आगे देखते हैं, इसको काट करके हटा लीजिए। तो इधर हो गया आपका लेफ्ट साइड में, यह हो गया आपका अट्ठाईस एक्स और बटा कितना आपका दस। अच्छा उधर का हिसाब किताब लगाइए, निन्यानवे घटा लो आप एक सौ तैतालीस दशमलव आठ में, यानी हो जाएगा आपका चौवालीस दशमलव कितना हो जाएगा आपका आठ। अट्ठाईस से काटिए, अट्ठाईस से एक बार में सोलह, एक सौ अड़सठ, अट्ठाईस से फिर छह बार में एक दशमलव छह, यानी एक्स बराबर एक दशमलव छह में अगर दस से गुना करेंगे तो सोलह बनेगा, यानी आपका रिजल्ट क्या हो जाएगा सोलह। यही एक्स का तो मान पूछा गया था चेला, यानी एक्स का मान कितना रे मेरे भाई सोलह हो जाएगा। क्या हो जाएगा सोलह। एक्स का मान कितना चेला सोलह। ऑप्शन कौन सा करोगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न देखिए, सब आसान सा प्रश्न है, बिल्कुल आसान सा प्रश्न है। यह भी चैप्टर आपको चुटकी में सोल्व करने के लिए सिखाएंगे। हाँ, बशर्ते आप इस चैप्टर को पहला क्लास से अंतिम क्लास तक बिल्कुल बारीकी ढंग से देखें और सीखें और प्रैक्टिस करें। चलिए, एक्स का एक्स प्रतिशत बराबर उनचास। हाँ चेला देखो, कहता है एक्स का एक्स प्रतिशत यानी बटा में सौ बराबर में कितना हो गया आपका उनचास। एक्स का मान पूछा। चलिए तो यह हो जाएगा आपका, ध्यान दीजिएगा, एक्स स्क्वायर बराबर कितना मेरे भाई, यह हो जाएगा आपका उनचास सौ स्क्वायर उधर जाके रूट होगा, यानी x बराबर अंडर रूट उनचास सौ उनचास सौ का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा आपका सत्तर, उनचास सात का स्क्वायर दो शून्य के बदले एक शून्य, यानी सत्तर आपका रिज़ल्ट हो जाएगा x बराबर। ऑप्शन कौन सा करोगे आप? ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका राइट आंसर होगा। क्या चेला? ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न पे आते हैं। कहता है किसी संख्या का साठ प्रतिशत का तीन बटा पांच भाग छत्तीस है, नहीं? अच्छा ध्यान दीजिएगा, साठ प्रतिशत संख्या को एक मान लेते हैं, संख्या का साठ प्रतिशत यानी साठ बटा सौ का तीन बटा पांच बराबर में कितना हो गया आपका थर्टी सिक्स। आपसे संख्या पूछा गया, छह त्रिके अठारह से दो बार में कट गया, अतः एक्स बराबर चेला पचास गुना दो यानी कितना हो जाएगा आपका सौ, यानी वह संख्या कितना है सौ। अगर थोड़ा सा दिमाग को आप अप्रोच को बढ़ाओगे तो ऐसे सोच सकते हो, संख्या का साठ प्रतिशत का तीन बटा पांच भाग छत्तीस है, यानी छत्तीस जो है साठ प्रतिशत का तीन बटा पांच है, यानी इसका साठ प्रतिशत छत्तीस का पांच बटा तीन हो जाएगा। यह संख्या का साठ प्रतिशत है, संख्या निकालना है, यानी सौ प्रतिशत का मान हमको निकाल लेना है। छह त्रिके अठारह से दो बार में पांच दूना दस गुना दस यानी कितना हो जाएगा आपका सौ। ऐसे भी आप सोच सकते हैं बिना एक्स वाई के, है ना। लेकिन हम बार बार बोलते हैं पहले बनाने के लिए आप कोई भी चीज को सीखिए, जब प्रोसेस आप सीखोगे ना तो प्रोसेस का ही जो आपका कंक्लूजन होता है उसी को आप नाम देते हो ट्रिक और ब्रिक। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न को देखा जाए। कहता एक संख्या का, हम बार बार बोलते आ रहे हैं, शुरुआत ही हमने यहां से किया था कि कोई भी चीज जो है पृथ्वी पर का अपने आप का सौ परसेंट होता ही है, चाहे कोई संख्या हो, हम हो, आप हो, कुछ भी हो, जब हम किसी से कंपेयर करते हैं तब उसका प्रतिशत मान या तो घटता है या तो बढ़ता है। चलो चला देखो, कहता है एक संख्या का पचपन प्रतिशत और पच्चीस प्रतिशत के बीच का अंतर ग्यारह दशमलव एक जीरो। अच्छा सोचिए, अंतर ग्यारह दशमलव एक जीरो किसका है? संख्या के पचपन और पच्चीस यानी तीस प्रतिशत का अंतर है। आपको सौ परसेंट निकालोगे संख्या आएगा, उसका पचहत्तर प्रतिशत निकालना, निकाल लीजिए डायरेक्ट पचहत्तर परसेंट। पंद्रह से कितना बार में, तो कहोगे सर पांच बार में। पंद्रह से कितना बार में, दो बार में, दो पचे दस, पांच दशमलव पांच में आप दो से गुना कर लीजिए पच्चीस और फिर ढाई यानी सत्ताईस दशमलव कितना चला पांच, यही तो है सत्ताईस दशमलव पांच, यानी उस संख्या का पचहत्तर प्रतिशत कितना मेरे भाई सत्ताईस दशमलव पांच हो जाएगा। क्या हो जाएगा चेला? सत्ताईस दशमलव पांच आपका राइट आंसर है, सत्ताईस दशमलव पांच। चलिए अगला प्रश्न पे आ जाओ। कहता है यदि x का, गौर फरमाइए, x का 40 प्रतिशत का 40 प्रतिशत का मान 40, आ, आ, एक्स का चालीस प्रतिशत का चालीस प्रतिशत का मान है चालीस, एक्स का मान चाहिए चालीस से चालीस काटिए, आप बीस से दो बार में, बीस से पांच बार में, आ चला दो से काट लीजिए पचास बार में, यानी एक्स बराबर पचास गुना पांच, यानी उत्तर क्या करोगे मेरे भाई, ढाई सौ। क्या करोगे, ढाई सौ। आराम से चालीस से चालीस गए हो, बीस से दो बार में, पांच बार में, दो से पचास बार में, पचास गुना पांच यानी ढाई सौ आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न पे आते हैं। अच्छा अच्छा, कोई बड़ी बात नहीं, ऐसा नहीं बहुत मशक्कत है इसमें। चलिए सोल्व कीजिए। साइन ऑफ इंट्रोगेशन लगा दिया, पैंतालीस प्रतिशत लगा दिया, आ हा हा प्लस में अब की बार चला नब्बे का तीस प्रतिशत नहीं, नब्बे का तीस प्रतिशत बराबर में कितना मेरे भाई, यह हो जाएगा दो सौ दस का तीस प्रतिशत। कितना, दो सौ दस का तीस प्रतिशत। चलिए अब इसको सोल्व करते हैं, आराम से सोल्व कीजिए। अच्छा कोई बड़ी बात नहीं, दो शून्य से दो शून्य उड़ा लीजिए, है ना। देखो दो शून्य दो शून्य यहां भी उड़ गया, यानी हो जाएगा साइन ऑफ इंट्रोगेशन नौ पचे पैंतालीस, बीस पचे कितना सौ, नौ बट्टा बीस। राइट साइड का मान देखो, तिरसठ में से आप सत्ताईस घटाओ, कितना घटेगा सत्ताईस, यानी थर्टी सिक्स। कितना मेरे भाई, तिरसठ में से आप घटाओगे सत्ताईस यानी छत्तीस, छत्तीस सत्ताईस तिरसठ, नौ से चार बार में, यानी यही जो साइन ऑफ इंट्रोगेशन लगा था भाट बराबर बीस गुना चार बराबर में अस्सी। कितना मेरे भाई, अस्सी। कौन सा उत्तर करोगे आप, ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे भाई, ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न पे आते हैं। चलिए टॉपिक नंबर फर्स्ट का यह आखिरी प्रश्न है। हाँ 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 देखो कहता है हाँ चौतीस का ढाई सौ प्रतिशत, कितना ढाई सौ प्रतिशत यानी बटा में सौ। अच्छा का पचास प्रतिशत का अस्सी प्रतिशत का मान आपको बताना है, यही नहीं चला, का अस्सी प्रतिशत का मान जो है कि आपको बताना है। चलिए सोल्व कर लेते हैं आराम से। देखिए पचास से पांच बार में, पचास से कितना बार में, दो बार में ना। अच्छा पचास से काट लीजिए कितना बार में, दो बार में। अब देख लीजिए थोड़ा, यह हो जाएगा आपका अस्सी पचे चार सौ, दो दुना चार गुना सौ चार सौ, यानी देख रहे हैं रिजल्ट वही लौट के आ गया थर्टी फोर। क्या हो गया थर्टी फोर। कौन सा उत्तर चला, ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा चला, ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यह था टॉपिक नंबर फर्स्ट।
जहाँ प्रतिशत को हमने आपको समझाया, प्रतिशत के बारे में कैलकुलेशन करने के लिए सिखाया कि प्रतिशत का कैलकुलेशन हम कैसे करते हैं। हमने बोला प्रतिशत दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है प्रति, दूसरा है सत। जहाँ प्रति का मतलब प्रत्येक, सत का मतलब सैकड़ा, सौ हुआ करता है, अर्थात प्रतिशत का मतलब होता है प्रति सैकड़ा में, प्रति सौ में, है ना। प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर हमेशा सौ होता है। अंश में कोई भी संख्या हो सकता है, अंश में जो संख्या होगा उसी के दर प्रतिशत के नाम से उसको पुकारा करते हैं या जाना जाता है। चलिए अब हम कंपेयर करके प्रतिशत मान आपको निकालने के लिए सिखाएँगे। जैसे हमारा अंक आया किसी परीक्षा में साठ, किसी और लड़का का आया सत्तर, हमरा ज्यादा, तो पूछेंगे लड़कावा का हमरा कई प्रतिशत ज्यादा है, है ना। चलिए या फिर ऐसे बोल सकते हैं, जैसे राम का अंक है साठ, श्याम का अंक है चालीस, श्याम जो है राम का कितना प्रतिशत लाया। अब प्रतिशत निकालने के लिए आपको सिखलाएँगे, ध्यान दीजिएगा। कहता है नब्बे का कितना प्रतिशत दो सौ चालीस है। पहले प्रोसेस माना नब्बे का एक प्रतिशत बराबर दो सौ चालीस, हमने ऐसा माना। पहले प्रोसेस, आहा, नब्बे का एक्स प्रतिशत का मतलब बटा में सौ, काट के हटाइए, एक शून्य कट गया आपका, तीन अस्सी, आठ सौ बटा तीन, दो सौ छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत। कितना मेरे भाई? दो सौ छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत। कौन उत्तर करोगे आप? ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका राइट आंसर होगा, दो सौ छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन। यह था चेला प्रोसेस। अब हमको अगर किसी से कंपेयर करके प्रतिशत मान निकालना है तो उसको एग्जाम में कैसे निकालेंगे, सुविधापूर्वक कैसे निकालेंगे, अब इसको समझाते हैं। देखिए अगर प्रतिशत कंपेयर करके पूछे, पूछा नब्बे का कितना प्रतिशत दो सौ चालीस है, सीधा बात समझना चेला, जिसके बारे में पूछा जाए उसको रखना ऊपर यानी मथवा पर, और जिससे तुलना किया जाए उसको रखना नीचे गोड़वा पर। हाँ हाँ हाँ, पूछा किसके बारे में? 240 के बारे में। कंपेयर किससे किया, तुलना किससे किया? तो 90 से। 240 जो है 90 का कितना प्रतिशत है, और बस लास्ट में 100 से गुना कर लीजिए, है ना। देखो 30 से कट गया तीन बार में, कट गया आठ बार में, 800 बटा तीन, आपका रिजल्ट दो सौ छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत। अब ऐसा ही प्रश्न को सोल्व करेंगे, वह बउआ वाला हरकत अब नहीं करेंगे, है ना। यह है आपका दो सौ छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत। समझ रहे हैं बात को? जिसके बारे में पूछे उसको ऊपर, जिससे तुलना करे उसको नीचे, सौ से गुना कीजिए, प्रतिशत मान निकल करके चला। अब एक बात यहां माथा में सेट कर लीजिएगा कि जब हम प्रतिशत निकाल रहे हैं तो जिसके बारे में पूछा है या फिर जिससे तुलना किया जा रहा है उसका यूनिट इक्वल होना चाहिए। समझ रहे हैं बात को? जैसे एक अगर ग्राम में है तो दूसर को ग्राम में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एगो किलोग्राम में और एगो ग्राम में, तो गड़बड़ हो जाएगा भाई। यूनिट इक्वल होना चाहिए। एगो किलोग्राम तो अगला भी किलोग्राम, एगो ग्राम तो अगला भी ग्राम, एगो मीटर तो अगला भी मीटर, एगो सेंटीमीटर तो एगो आपका अगला भी सेंटीमीटर। यूनिट हमेशा इक्वल होना चाहिए दोनों का, जिसके बारे में पूछा गया हो और जिससे तुलना किया गया हो। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, छह दशमलव आठ किलोग्राम का कितना प्रतिशत सत्रह ग्राम है? देखिए हम बोले हैं सत्रह ग्राम के बारे में पूछा है, छह दशमलव आठ किलोग्राम से कंपेयर किया, हमने पहले ही स्पष्ट कर दिया था यूनिट हमेशा चेला इक्वल होना चाहिए। ऊपर का मामला ग्राम में या किलोग्राम में, इसको ग्राम में बदलने के लिए क्या करेंगे, एक हजार से गुना करेंगे। आप यह तो जरूर जानते होंगे चेला कि एक किलोग्राम बराबर होता है एक हजार ग्राम, नहीं एक किलोग्राम बराबर कितना मेरे भाई, एक हजार ग्राम। चलिए दोनों ग्राम में आ गया। अब सौ से गुना करना है, किससे, सौ से। चलिए सौ से गुना कीजिए, दो शून्य से दो शून्य, ये दस से गुना करके दशमलव उड़ाएंगे, सत्रह चौक अड़सठ, एक बटा चार, एक बटा चार का मतलब कितना हुआ, जीरो दशमलव दो पांच प्रतिशत, नहीं जीरो दशमलव दो पांच प्रतिशत। कौन सा उत्तर करोगे, ऑप्शन नंबर सी। तो जिसके बारे में पूछे उसको ऊपर, जिससे तुलना करे उसको नीचे, यूनिट इक्वल करके, अगर नहीं है तो कीजिए, अगर है तो ठीक है, और सौ से गुना कर लीजिए, प्रतिशत मान आ जाएगा। दो क्विंटल का कितना प्रतिशत पचास किलो है, आप जानते हो क्विंटल के बारे में, है ना। एक क्विंटल बराबर हुआ करता है आपका, एक क्विंटल बराबर कितना होता है आपका चिला, तो सौ किलोग्राम। कितना, सौ किलो। एक क्विंटल बराबर होता है आपका सौ किलो।
अच्छा क्या पूछा है चेला? अब देखो आपसे क्या कहता है, पहले बात को समझ लीजिए। तो आपसे कहता है कि दो क्विंटल का कितना प्रतिशत पचास किलोग्राम है। एक क्विंटल आप जानते हो, है ना, सौ किलो के बराबर होता है। कितना प्रतिशत? पचास किलोग्राम के बारे में पूछा, तुलना किया दो क्विंटल से, इसको किलोग्राम में बदलिए सौ से गुना करके, है ना, और फिर सौ से दोनों आ गया किलोग्राम में, सौ से गुना कर लो, हटा लो, पचास बटा दो, यानी पच्चीस प्रतिशत। कितना मेरे भाई? पच्चीस प्रतिशत। एक क्विंटल बराबर कितना? सौ किलोग्राम। पच्चीस प्रतिशत आपका उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न पे आइए। तीन मीटर दस मीटर का कितना प्रतिशत है? दोनों मीटर में है। तीन मीटर दस मीटर का जिसके बारे में पूछा उसको ऊपर दस मीटर से तुलना किया, नीचे सौ से गुना करेंगे, यूनिट इक्वल है, कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। यानी आपका रिजल्ट कितना मेरे भाई? तीस प्रतिशत। कितना? तीस प्रतिशत। कौन सा उत्तर करोगे आप? ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका राइट आंसर होगा, बी नंबर। चलिए अगला प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए क्या कहता है। तीस क्विंटल दो मीट्रिक टन का, मीट्रिक टन आ गया, देखिए, हाँ ध्यान दीजिएगा, एक मीट्रिक टन बराबर, एक मीट्रिक टन बराबर हो गया आपका दस क्विंटल। एक मीट्रिक टन बराबर, एक मीट्रिक टन कहिए चाहे टन कहिए, एक टन बराबर दस क्विंटल, यानी एक हजार किलोग्राम। एक क्विंटल बराबर सौ, दस क्विंटल बराबर दस गुना सौ, यानी एक हजार किलोग्राम। हाँ, तीस क्विंटल दो मीट्रिक टन का, तीस क्विंटल दो मीट्रिक टन से कंपेयर किया, इसको भी टन में बदलिए तो आप क्या करोगे, तीस क्विंटल जो है, अच्छा इसको भी क्विंटल में कन्वर्ट करेंगे, यह हो जाएगा दस क्विंटल, तो दस से गुना कर लीजिए, का कितना प्रतिशत है, दोनों क्विंटल में हो गया, तीस क्विंटल ऊपर था दो मीट्रिक टन से, इसको क्विंटल में बदल दिए दस से गुना करके, का कितना प्रतिशत है, हाँ बीस से काट लीजिए पांच बार में, तीस गुना पांच कितना चला, यह हो जाएगा आपका डेढ़ सौ प्रतिशत। कितना? डेढ़ सौ प्रतिशत। कौन सा उत्तर करोगे आप? ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका राइट आंसर हो। एक मीट्रिक टन का ही है चाहे एक टन का ही, एक टन, एक टन बराबर हो जाएगा आपका, है ना, दस क्विंटल। क्या हो जाएगा आपका? दस क्विंटल हो जाएगा, है ना। तो ऊपर तो आपका तीस क्विंटल था, दो मीट्रिक टन से कंपेयर किया गया था, उसको क्विंटल में बदलने के लिए दस से गुना कर लिया, सौ से गुना कर लीजिए, डेढ़ सौ प्रतिशत। चलिए, हाँ, आज यहीं तक टॉपिक नंबर दो तक कंपेयर कर बता दिया हमने आपको। टॉपिक नंबर फर्स्ट में आपने प्रतिशत से खेलने के लिए सीखा, टॉपिक नंबर सेकंड में हमने आपको सिखलाया एक दूसरे से कंपेयर करके प्रतिशत मान निकालने के लिए, है ना। तो हमने बोला वहां जिसके बारे में पूछा जाए उसको ऊपर रखो, जिससे तुलना किया जाए उसको नीचे रखिए, सौ से गुना कर लीजिए, प्रतिशत माना जाएगा। हाँ, दोनों का यूनिट, यूनिट जो है वो इक्वल होना चाहिए। चलिए अब थोड़ा सा मेरे बारे में आपको क्या करना है, मैथ्स के बैच के बारे में लोग को बताना है। आज चला मैथ्स का बैच जो है वह मात्र जो बैच में आप पढ़ रहे हैं सारा वीडियो सारा लेक्चर उपलब्ध है 101 में। हाँ, Reasoning का बैच जो है चला यह भी बैच जो है मात्र 101 में। और चला झारखंड जीके का जो बैच है, है ना, झारखंड जीके का जो बैच है वह भी मात्र 101 रुपया में उपलब्ध है। चलिए, तो जो लोग अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिए जल्दी से सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा, फटाका सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा, है ना, ताकि सब लोग इसका फायदा उठा पाए। और पढ़िए मन लगा करके, हम आपके साथ जितना भी हो सकेगा बेहतर से बेहतर कंटेंट्स देने का प्रयास करेंगे, आपको बेहतर बनाने का प्रयास करेंगे। लेकिन आपको भी मन में इच्छा होना चाहिए कि हमको बेहतर बनना है, हमको नौकरी लेना है, तब तो हम कुछ कर सकते हैं भाई। चलिए, इसलिए आप भी मेहनत कीजिए मेरे साथ और कंटिन्यूटी में, बस हम तो इतना ही कहते हैं, जितना बताते हैं उतना लिखिए कॉपी पर और रिवीजन कीजिए, ना, रिवीजन कीजिए ना। एक दिन ऐसा समय आएगा पूरा मैथ्स आपको सिखा देंगे, कभी जिंदगी में दोबारा मैथ्स पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी, नौकरियों लग जाएगा और इंजॉय भी करोगे फिर आप, है ना। चलिए फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।